प्रवाइब दिखाया गया है इस रामा सेरियल में हीर अपने माबाप की अकलोती बेटी होती है हीर का बाप बहुत ही अमीर इंसान होता है और इससे बहुत ही प्यार करता है हीर यूनिवरस्टी में जमाल को पसंद कर लेती है और जमाल भी इसको बेहत प्यार करने लगता है मगर हीर का रिष्टा बच्पन से ही उसके कजन शाहमीर के साथ तैह हो चुका होता है मगर इस बाद का हीर कुप नहीं पता होता और जब पता चलता है तो वो अपने बाप से बहुत नाराज होती है हीर का बाप उसे यकीन डलाता है कि वो उसका रिष्टा वहाँ ही करेगा जिसे वो पसंद करेगी मगर खांडाली रवायात के मताबिक उसको अपनी बेटी की शादी शाहमीर से करना मजबूरी बन जाता है और जब जमाल रिष्टा लेकर हीर के गर आता है और उसके माबाप को बता देता है कि हम निकाह कर चुके हैं मगर वो नहीं मानते वो सोईते हैं कि ये हमें ड़ा रहे हैं कि हम हीर की शादी मत करें ये सब होने के बाद हीर का बाप जमाल को पुलिस के हाथों काफी माल परवाता है इस सब के बाद जब जमाल होस्पिटल पहुंटा है आ उसे भहाए नर्स मर्यम मिल्ती है जो इससे प्यार करने लग जाती है जमाल मर्यम को साथ-साथ बता देता है कि वो सिरफ हीर को ही चाहता है और वो उससे निकाह कर चुका है इसी दोरान हीर की शादी शाहमीर से हो जाती है शाहमीर भी किसी और लड़की को पसंद करता है मगर ये शादी करना इन दोनों के लिए मजबूरी होता है जमाल के इतनी देर गाइब रहने से हीर को लगता है कि जमाल उसे छोड़ चुका है मगर हीर को मालूम नहीं होता कि जमाल के साथ इतना कुछ हो चुका है दूसरी तरफ जब शामीर की गल्फनें को पता चलता है कि उसकी शादी किसी और लड़की के साथ हो चुकी है तो वो उसे छोड़ देती है इसी के बाद शामीर को हीर अच्छी लगने लग जाती है और उसे उससे प्यार हो जाता है इस सब के बाद शामीर हीर से दुपारा निकाह करना चाहता है और हीर उसे जमाल के निकाह के बारे में बता देती है और हीर शामीर को बता देती है कि हीर तुम से बहुत प्यार करती है ये शादी करना उसके लिए मजबूरी था मगर जमाल कहता है कि मैं हीर को अजाद करना चाहता हूँ क्योंके हीर ये चाहती है इन सब के बाद हीर जमाल से तलाफ लेने के लिए और उसकी शर्ट पूरी करने के लिए शाहमीर को किसी जगा पर भुलाती है शाहमीर का बड़ा बाई हीर का अकसर पीछा करता रहता है और उस दिन वो भी उसी जगा पहुंच जाता है और जब वो हीर और जमाल को एक तूसरे से मिलते हुए देखता है तो वो जमाल पर गन से फायर कर देता है जमाल को गोली लग जाती है उसी टाइम शाहमीर भी वहाँ आ जाता है और जब वो देखता है कि जमाल को गोली लग चुकी है तो वो जल्दी से इन दोनों को हॉस्पिटल ले जाता है हॉस्पिटल में दोनों का इलाज होता है और दोनों ही बच जाते है यह सब होने के बाद हीर का बाप उसे हॉस्पिटल से ले जाता है और शाहमीर के बड़े बाई पर केस कर देता है अब आप लोग सोच रहे होंगे कि अब आगे होगा क्या इसका एंड क्या होगा आप लोगों के जहन में बहुत से सवालात आ रहे होंगे क्या हीर शाहमीर के साथ दुबारा निकाह करेगी क्या जमाल हीर को तलाग देगा या हीर अकेली रह जाएगी कुछ लोग तो ये भी सोच रहे होंगे कि जमाल इन सब के बाद मर्यम से शादी कर लेगा और शाहमीर हीर के साथ दुबारा निकाह कर लेगा मगर ऐसा कुछ नहीं होने वाला और मैं आप आपको बताऊंगा कि इस ड्रामा सीरियर की लास्ट एपिसोर्स में क्या होने वाला है तो इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले इसकी वज़ा ये है कि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिलती रहें और अप मैं आपको बताता हूँ कि इस्रामिका एंड क्या होने वाला है हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद जमाल मर्यम के पास नहीं जाता वो यूही बटकता फिरता है दूसरी तरफ हीर काबाप हीर से बड़ॉत माफिया मांगता है हीर काबप हीर को बोलता है अब तुमारी जिंदगी बर बाद हो चुकी है हीर बोलती है कि अब सारी जिंदगी आप लोगों के पास ही गुजारूंगी मैं आप शादी नहीं करना чाथिए और ना किसी के पास रहना चाती हूँ ये सब कुछ होने के बाद हीर का बाप उसे शहमीर के गर बेजने से बही ड़ता है फिर एक दिन हीर का बाप उसकी मा को और हीर को लेकर किसी मजार पर जाता है और वहाँ खाना तक्सीम करता है मजाना पर अक्सर लावारस लोग बैटे होते है जब हीर इन लोगों में खाना बांट रही होती है तो वो अचानक एक आदमी को देखती है जिसने चादर ली होती है और लावारस बैटा होता है आप इसी में देख सकते हैं वो कोई और नहीं जमाल होता है हीर उसको देखकर एक दफ़ा हेरान हो जाती है और दिल ही दिल में रो रही होती है हीर जमाल की ये हालत देखकर बहुत रोती है और सूचती है कि मैं जिस बंदे को गल्ट समझ रही थी वो क्या निकला उसने मेरे लिए सारी लाइफ पर बाद कर दी हीर जमाल को दुबारा से अपना लेगी और उसके साथ खुश रहने लग जाएगी वोसे जाएफ शाहमीर अपना गड़ छोड़ कर चला जाता है शाहमीर के गड़ वालों को भी एहसास होता है कि हमने शाहमीर के साथ बहुत गल्द किया अपनी खांदानी रावायात को लखते हुए हमने बच्चों की जिन्दवी बर्बाद कर दी शाहमीर के बाई को भी उसकी अपनी गल्दी का एहसास हो जाता है वो शाहमीर को गर वापिस ले आता है और उसको उसकी जिन्दवी गुजारने का पुरा हक दे देते हैं इस त्रमा सिर्यल की स्टोरी हमारी तो